हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल STAND BPSC में। आज का जो प्रैक्टिस सेट होगा, समझ लीजिए कि आप एग्जाम में बैठे हुए हैं, ठीक है। क्या कीजिए, अगर आप कहीं भी हैं एक पेन उठाइए और एक पेज लीजिए, ठीक है, और आप समझ लीजिए कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं, ठीक है। आज 85 क्वेश्चन होगा, ये सेट सभी के लिए है, ठीक है, peon के लिए भी है, ठीक है, और clerk के लिए भी है, ठीक है, और steno के लिए भी है, और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए भी है, ठीक है। तो सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। देखिए peon, peon clerk, steno सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। और क्या करेंगे इसमें, देखिए पूरा 85 क्वेश्चन मिलेगा आपको। जब तक जितना देर ये वीडियो चलेगा उतना देर आपको बने रहना है। और देखिए अगर आप एससी कैटेगरी से हैं तो अगर आपका 50 से ऊपर आता है मार्क्स तो समझिए कि आपका रिजल्ट हो जाएगा। अगर आप ओबीसी में हैं, अगर आप ओबीसी में हैं और 55-60 तक आपका स्कोर आता है, समझ लीजिए कि आपका रिजल्ट हो जाएगा। अगर आप जनरल में हैं और जनरल में 65 और 70 के बीच में आप आते हैं, ठीक है, तो आपका रिजल्ट हो जाएगा। आपको पता है कि peon में क्या है, निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, तो आप विशेष रूप से ध्यान देंगे। और देखिए जो ईडब्ल्यूएस है, जनरल में जो ईडब्ल्यूएस आते हैं, अगर उनका स्कोर 55 यानी एससी कैटेगरी के जितना आता है तो उनका भी एग्ज़ाम हो जाएगा। और जो गर्ल्स है, गर्ल्स यानी लड़कियां जो हैं, उनका अगर स्कोर 50 भी आता है, 50 से नीचे भी आता है तो उनका स्कोर रखा हुआ है, वो पास हो जाएंगे, क्योंकि उनको अलग से 33% आरक्षण मिलेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप विशेष रूप से ध्यान देंगे। और चलिए सेट बनाने का प्रयत्न कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन है इंग्लिश। पहले देखिए इंग्लिश जो है इसमें 15 नंबर मिलेगा और इंग्लिश सभी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है, सभी लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, तो आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है, और पूरा सही बनाने का प्रयत्न करेंगे। पेज और पेन ले लीजिए, ठीक है, और चलिए एक के सामने ए बी सी ऐसे मिलाते जाइए। मैं सही बता दूंगा, अगर सही होगा तभी आप सही मिलाएंगे, और गलत होगा तो गलत, ईमानदारी से करना है, ठीक है। आप समझ लीजिए कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हैं, ठीक है, ऐसे ही आप प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस करने का मतलब ये होता है, ठीक है, तब आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। बेशक आपका 10 नंबर ही क्यों ना है, लेकिन एक ईमानदारी से बनाइए, ठीक है। चलिए देखिए, in the following question there are 4 different word out of which one is misspelled, find the misspelled word as the answer, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है, मिसपेल्ड वर्ड वाला हमें पहचान करना है, ठीक है, यानी देखिए हमें क्या करना है, सही स्पेलिंग वाला ढूंढना है, ठीक है। तो राइट आंसर देखिए इसमें क्या होगा, राइट आंसर अगर बात करें तो बी हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, देखिए ओ डबल सी यू यहाँ पर दिया है, यहाँ पर मिसपेल्ड है, इसका सही स्पेलिंग की बात करें तो O double C U double R E N C होता है, ठीक है, इस घटना होता है, एक्यूरेंस मिस होता है घटना, ठीक है, राइट आंसर बी हो जाएगा, इसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है। अब मिला लेंगे आपका सही है कि गलत, ठीक है।
इसमें देखना है आपका कौन सा मिसपेल्ड है। देखिए अगर इसकी बात करें, इसमें देखिए इसमें कौन सा होगा, तो देखिए होटल को ऐसे नहीं लिखा जाता है, जहाँ पर ए लिखा है वहाँ पर ई होगा, ठीक है। तो ए वाला ये गलत है बाईस का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए होटल मिस होटल होता है, ठीक है। तेईस नंबर देखिए इसमें कौन सा मिसपेल्ड है, अगर इसमें बात करें तो देखिए फैसिनेटिंग जो लिखा है ना, फैसिनेटिंग, फैसिनेटिंग को ऐसे नहीं लिखा जाता है, ठीक है। कैसे लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है एफ ए एस सी आई होता है, ठीक है। N A T I N G, fascinating means आकर्षक होता है। डी गलत है, ठीक है। अब मिला लेंगे आपका कितना गलत है कितना सही। The following question out of the four alternative choose the one which best can substitute for the substituted for the given word और सेंटेंस, ठीक है। देखिए an exact an extract from from a book of writing, ठीक है। देखिए कहने का मतलब है कि an extract from book a writing मतलब किसी पुस्तक आदि से लिया गया अंश, ठीक है। किसी किसी पुस्तक आदि से लिया गया जो शब्द या अंश या कुछ भी पॉइंट होता है उसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक सॉफ्ट हो जाएगा, ठीक है, एक सॉफ्ट, राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। A person who is self centred, a person who is self centred, देखिए इसका मतलब हो जाएगा, इसको बोलेंगे हम अहंदवादी, ठीक है, अहंदवादी, ठीक है, ईगोइस्ट, ईगोइस्ट जिसको इंग्लिश में बोला जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। वन लिविंग वन वेजिटेबल्स, देखिए वन लिविंग वन वेजिटेबल्स का मतलब होता है जो शाकाहारी होता है, जिसे शाकाहारी को क्या बोलते हैं, वेजिटेरियन बोलते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। समझ गए, अब मिलाते चलेंगे, ठीक है। समझ लीजिए कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं। In the following question out of the four alternative choose the one which best express the opposite meaning of the word given in capital. यह केवल peon के लिए नहीं है, clerk, steno और कंप्यूटर ऑपरेटर सभी के लिए इसमें क्वेश्चन है, ठीक है। तो विशेष रूप से ध्यान देंगे, ठीक है। चलिए देखिए कन्फर्म दिया है, ठीक है। सत्ताईस नंबर में क्या दिया है, कन्फर्म। कन्फर्म एक वर्ब है, ठीक है, जो पुष्टि करता होता है, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात करें यानी तो इसका राइट आंसर होगा क्या, कंट्राडिक्ट। कंट्राडिक्ट मीन्स खंडन करना होता है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए होस हॉस्टाइल दिया है, ठीक है, हॉस्टाइल। देखिए हॉस्टाइल मीन्स क्या होता है, प्रतिकूल, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंडली, ठीक है, फ्रेंडली यानी दोस्ताना, राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। उनतीस नंबर में दिया है स्टेबल। देखिए स्टेबल मीन्स क्या होता है, स्टेबल मीन्स होता है स्थिर, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो अस्थिर होना चाहिए, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका, डी होगा, S H A A K Y, ठीक है। In the following question four alternative are given for the item और phrase in bold in the sentence, choose the alternative which best express the meaning of the item और फ्रेज, ठीक है। देखिए by fit and starts, by fit and starts का मतलब क्या होता है, देखिए यादा कदा बीच बीच में रुकना वाला, ठीक है। तो अगर इसके सही अकॉर्डिंग बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एट इरेगुलर इंटरवल्स, ठीक है, यानी बीच बीच में रुकने वालों को बोलते हैं। तो ये राइट आंसर ये इसके जैसा भाव उत्पन्न कर रहा है, ठीक है, राइट आंसर ये हो जाएगा। आप मिलाते चलेंगे, ठीक है। Pay off, pay off old score, pay off old score, देखिए पे ऑफ ओल्ड स्कोर का मतलब है पुराना हिसाब किसी से आप चुकाते हैं उसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसके जैसा कौन भाव उत्पन्न करता है, तो इसके जैसा देखिए राइट आंसर हो जाएगा टू एवरेज ए रॉन्ग, ठीक है, टू एवरेज ए रॉन्ग, ठीक है, टू एवरेज ए रॉन्ग हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए at, at loggerhead, at loggerhead, देखिए इसका मतलब होता है कि लापरवाह के सेंस में बोला, ए, लापरवाह नहीं, इसका हो जाएगा असहमत, ठीक है, असहमत व्यक्ति को बोलते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, to disagree strongly, to disagree strongly, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। In the following question out of the four alternative choose the one which best express the meaning of the given word, ठीक है। रेकलेस, देखिए रेकलेस मीन्स क्या होता है, रेकलेस मीन्स, हाँ इसको बोलते हैं रेकलेस मीन्स लापरवाह, ठीक है, जो लापरवाही करता है। इसके साइनोनिम्स की बात करें तो क्या होगा, केयरलेस, केयरलेस मीन्स लापरवाह होता है, हेडलेस भी बोलते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर सी दिया है, ठीक है, सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। आप मिलाते चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए प्रो, प्रोएक्टिव, प्रोएक्टिव मीन्स क्या होता है, देखिए प्रो, प्रोएक्टिव का कहने का मतलब है कि खूब व्यक्ति जो सक्रिय होता है किसी चीज़ में, ठीक है। इसके साइनोनिम्स की बात करें तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर, राइट आंसर हो जाएगा इंथुसियास्टिक हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर ये हो जाएगा। इसका मतलब होता है उत्साही, ठीक है। और सभी के लिए है clerk, peon, steno, सभी लोग इसमें भागीदारी करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको भी पता है कि पंद्रह नंबर peon में, बीस नंबर clerk में इंग्लिश अनिवार्य है, ठीक है। तो देखिए जी के जी एस भी clerk में पूछेगा, steno कंप्यूटर में, जी के जी एस peon में नहीं पूछेगा, हिंदी मैथ इंग्लिश है, ठीक है, तो सभी के लिए अनिवार्य है। उसके बाद देखिए प्रिवेंट, प्रिवेंट मीन्स क्या होता है, रोकना, ठीक है, रोक लेते हैं, प्रिवेंट मीन्स रोकना यानी वर्ब, वर्ब किसको बोलते हैं, जिसके अंत में ना होता है, ठीक है। तो इसके साइनोनिम्स क्या होगा, इसका साइनोनिम्स अगर बात करें तो इसका ब्लॉक हो जाएगा, ब्लॉक मीन्स घेरा डालना, रोक देना, बाधा पैदा करना, ठीक है, राइट आंसर डी सी हो जाएगा, ठीक है, ब्लॉक। नेक्स्ट देखिए in the following question sentence are given with blanks to be filled with an appropriate word, four alternative are suggested for each question, choose the correct one, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है आपको, ये फोजिल भरना है, ठीक है। A fossil normally dash only portion of the D deceased organism, ठीक है। देखिए कहने का मतलब है इसमें कि जो सही विकल्प है उसके जैसा कौन सा शब्द है जो इसके जैसा भाव उत्पन्न करता है, ठीक है। तो देखिए ये फोजिल नॉर्मली, ठीक है, किसी वस्तु को रखना या बनाए रखना, ठीक है, या न गंवाना, ठीक है, only portion of the deceased organism organism, ठीक है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर इसका क्या होगा, रिटेंस। रिटेंस में क्या होता है, जो कभी नहीं गंवाता है, ठीक है, जिसको मतलब स्टेबल किए किसी वस्तु का आसानी से रखा जाए, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, क्या होगा, सी हो जाएगा, सही सी होगा, ठीक है। Student will be dash for an interview on the basis of the their score card, ठीक है। देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि student will be dash for interview, यानी कॉल फॉर एन इंटरव्यू हो जाएगा, ठीक है, कॉल, तो इसमें क्या होगा, राइट आंसर आपका होगा ये होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिया है, ठीक है, कॉल्ड, ठीक है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा। उसके बाद है it is it is the teachers dash to decide who will participate in the competition, ठीक है। देखिए टीचर्स राइट टू डिसाइड मतलब शिक्षक का अधिकार है तय करना, शिक्षक का अधिकार है तय करना, वो किसी भी चीज़ किसी बच्चे को पढ़ाता है वो निर्धारित करता है कि उसे कौन से दिशा में लेकर जाना है, अगर वो स्टूडेंट जैसा है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो देखिए कहने का मतलब है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी, ठीक है, राइट यानी अधिकार। The passenger car sales showed a decline dash seventy to seven percent to five point six percent, ठीक है। देखिए यहाँ पर डिक्लाइन बोल रहा है, ठीक है, यानी डिक्लाइन कितने से कितने, अरे भाई तो से का सेंस डिक्लाइन फॉर्म होगा ना, मतलब कितने से कितने के बीच में, तो फॉर्म होगा, राइट आंसर ये हो जाएगा, से होता है, ठीक है, के से, ठीक है। Many Tamil speaking Sri Lankans dash from the island to escape the military and its atrocity, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है, हमें अर्थ को ऐसा चुनना है जो टू रन वे या टेक ए फाइट या as a form of danger, ठीक है, जो भय के कारण या किसी कारणवश जब आफत पड़ता है तो भाग जाना, ठीक है, उस सेंस में, यानी यहाँ पर पास्ट पार्टिसिपल के रूप में प्रयोग करेंगे, ठीक है। अब पास्ट पार्टिसिपल के रूप में फ्लेड होगा, फ्लेड वे मीन्स भाग जाना, ठीक है। तो उसका रूप देखिए इसमें कौन है, उसके रूप में फ्ली का अर्थ होता है टू रन वे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, फ्ली का ही क्या है यहाँ पर फ्लेड, ठीक है, तो बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आ गया जी के जी एस, ठीक है। जी के जी एस में से अगर देख लीजिए आपका पंद्रह में से भी अगर आठ सही होता है तो आप समझ लीजिए कि आप लाइन में हैं, कतार में हैं, ठीक है, बहुत नज़दीक आ गए हैं, ठीक है। ये सोचकर आपको वो करना है।
सहारा रेगिस्तान कहाँ स्थित है? तो बहुत सिंपल है ये क्वेश्चन। सहारा रेगिस्तान उत्तर अफ्रीका में पड़ता है, ठीक है, उत्तर अफ्रीका, अफ्रीका में तो है ही, लेकिन अब उत्तर अफ्रीका या दक्षिण अफ्रीका, यहाँ पर दोनों ऑप्शन दिया है, तो जिनको पता होगा पढ़ेंगे वही बताएंगे। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, उत्तर अफ्रीका में पड़ता है, ठीक है। केंडोली उत्सव डैश में आयोजित किया जाता है। देखिए केंडोली उत्सव जो होता है, आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि यह पश्चिम बंगाल में इसका आयोजन किया जाता है, ठीक है। कहाँ किया जाता है? पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो याद रखेंगे पश्चिम बंगाल में, ठीक है। Tata Institute of Fundamental Research Centre कहाँ स्थित है? Tata Institute of Fundamental sir कहाँ कहाँ है ये? तो ये मुंबई में स्थित है, ठीक है, मुंबई में स्थित है, ठीक है, याद रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना डैश को हुई थी, क्वेश्चन पूछ रहा है। नेक्स्ट देखिए, Tata Institute of Fundamental Research Centre कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ स्थित है? यह मुंबई में स्थित है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? मुंबई हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कहाँ हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना कब हुई थी? डैश को हुई थी पूछ रहा है, ठीक है, कब हुआ? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना की बात करें तो यह ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुई थी, ठीक है, याद रखेंगे ग्यारह ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक है। तो ऑप्शन में देखिए दिया है राइट सी में, ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। अपना स्कोर मिलाते चलेंगे फ्रेंड, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रगान पहली बार किस वर्ष गाना गाया गया था? तो देखिए अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन में तो भारतीय राष्ट्रगान पहली बार किस वर्ष गाया गया था? तो देखिए आपने अगर आपने पढ़ा होगा अधिवेशन अच्छा से कांग्रेस का तो आपको याद होगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह में, उसमें भारतीय राष्ट्रगान को पहली बार गाया गया था, ठीक है। रविंद्रनाथ रविंद्रनाथ ने बंगाल में इसे रचा था जन गण मन, ठीक है। और हिंदी संस्करण में संविधान सभा में इसे क्या किया गया? चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत का राष्ट्रगान स्वीकार कर लिया गया, ठीक है, याद रखेंगे। भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू की? भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू की? चलिए बताइए, ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आपने अगर इतिहास पढ़ा होगा तो उसमें आपको मिला होगा कि भारत में सिजदा प्रथा किसने शुरू की। तो देखिए भारत में सिजदा प्रथा की बात करें, भारत पूछ रहा है, ठीक है, तो उस समय बलबन था। कौन था? बलबन, ठीक है। तो इसका पूरा नाम क्या था? Ghiyasuddin Balban. Right answer C हो जाएगा, ठीक है। देखिए बलबन की बात करें तो बलबन का शासनकाल बारह सौ छियासठ से सतासी तक ये इसने शासन किया, ठीक है। दिल्ली सल्तनत सुल्तान के सुल्तान था, ठीक है, सल्तनत शासनकाल में। और इसने क्या किया, बलबन के विषय में ऐसा भी कहा भी जाता है, कहा भी नहीं जाता, हकीकत है ये, ठीक है। उसने लौह रक्त की नीति अपनाई थी, तलवार के दम पर शासन को प्राप्त करना, ठीक है। और बलबन ने एक और सैन्य विभाग की स्थापना किया था जिसको हम बोलते हैं दीवान अर्ज, ठीक है। क्वेश्चन पूछेगा दीवान अर्ज की स्थापना किसने किया था, तो बलबन ने किया था, ठीक है, याद रखेंगे, ठीक है। और राज दरबार में इसने ही सिजदा एवं पैबोस प्रथा की सबसे पहले शुरुआत की भारत में, ठीक है। तो इस सब के याद करेंगे। नसरुद्दीन उपाधि ने बलबन को उलगू खा की उपाधि दिया था, ठीक है। स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? तो देखिए स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल की बात करें तो लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन था, ठीक है। स्वतंत्र प्रभार का भारत का प्रथम governor general Lord William Bentinck था, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। और स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल के पूछ रहा है तो माउंटबेटन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। और कंपनी के अंतर्गत भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय की बात करेगा तो लॉर्ड कैनिंग बोलिएगा, ठीक है, ठीक है। भारत का अंतिम वायसराय बात करेंगे तो लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन बोलिएगा, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, कमेंट कर कर बताइएगा, ठीक है। भारत भारत की संविधान सभा की पहली बैठक कब आयोजित की गई? तो 9 दिसंबर 1946 को हुआ था, ठीक है। 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली में संविधान सभा की पहली बैठक हुई, जिसका मुस्लिम लीग ने क्या किया था, बहिष्कार किया था, ठीक है। और दूसरा जो हुआ था 11 दिसंबर 1946 को, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था, ठीक है, याद रखेंगे, ये सब याद रखने वाला चीज़ है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। चौरी चौरा कांड किस वर्ष हुआ था? तो देखिए चौरी चौरी कांड जो हुआ था वो 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर में हुआ था, राइट आंसर ये हो जाएगा। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आरबीआई का मुख्यालय मुंबई में स्थित है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, डी। आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935, ठीक है, याद रखेंगे ये सब, ठीक है। आरबीआई के राष्ट्रीयकरण की बात करेगा तो बोलेंगे 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, ठीक है, ये सब याद रखिएगा। सार्क के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? सार्क के सदस्य देशों की संख्या की बात करें तो यह 8 है, कितनी है, 8 है। राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ बोला जाता है, इसका फुल फॉर्म बात करें तो the South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। अगर इसका मुख्यालय की बात करेंगे तो काठमांडू याद रखिएगा, कहाँ याद रखेंगे, काठमांडू, ठीक है। इनमें से किस कंपनी ने भारत का प्रथम social mobile wallet Udio launch किया है? किसने लॉन्च किया? देखिए अगर इसकी बात करें तो इसका जो ट्रांस ट्रांसर्व है, ट्रांसर्व उसने लॉन्च किया, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका बी हो जाएगा, ठीक है, बी। आप मिलाते चलेंगे अपना स्कोर, ठीक है।
एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय ओडीआई क्रिकेट के इतिहास में तिहरे शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने? कौन बने हैं? तो देखिए ये बने हैं रोहित शर्मा, ठीक है, रोहित शर्मा बने हैं। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो देखिए भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की बात करेगा तो यह 1988 में पारित किया गया था, ठीक है। माल विक्रय अधिनियम किसके तहत? 1930 के तहत, ठीक है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। अधिनियम पूछता तो 1930 बोलते, ठीक है, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है वर्ष, इसलिए ए राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मजिस्ट्रेट शब्द के लिए हिंदी में कौन शब्द है? मजिस्ट्रेट शब्द के लिए हिंदी में क्या बोलते हैं? चलिए बताइए। देखिए मजिस्ट्रेट शब्द का अगर हिंदी में इसे बोले तो दंडाधिकारी, जिसे हम एसडीएम बोलते हैं, ठीक है, एसडीएम। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को डैश कहा जाता है। इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? तो इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को कहा जाता है औसत गति, ठीक है, गति मतलब बोलते हैं उसको, ठीक है। प्रति एकांक समय में तय की गई दूरी को हम गति कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। यदि किसी वस्तु की स्थिति या किसी स्थिर वस्तु के सापेक्ष एक समान रूप में बदल रही है तब उसे हम क्या बोलेंगे? वस्तु की गति, ठीक है, यानी वस्तु गति में है, ठीक है। ये सब याद रखेंगे। वेग बराबर क्या होता है? विस्थापन बटा समय होता है, ठीक है, ये सब याद रखिएगा, कॉमन चीज़ है। निम्न में से कौन बीजाणु निर्माण द्वारा उत्पन्न होता है? निम्न में से कौन बीजाणु निर्माण द्वारा उत्पन्न होता है? देखिए अगर इसकी बात करें तो राइजोप्स बीजाणु जो होता है ना, उसके द्वारा उत्पन्न होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। आप आंसर मिलाते चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से आप जितना सेट लगाओगे, जितना ईमानदारी से प्रैक्टिस करोगे, एग्जाम हॉल में आपकी उतनी गलतियां कम होगी, इस बात को लिख लेना डायरी में, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही उसे नष्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो पढ़े होंगे आप, हमको लग रहा है कब का, ये नाइन्थ क्लास में है, ये नाइन्थ क्लास में दिया हुआ है, ठीक है आपको। तो इसमें से देखिए ऊर्जा जो होता है ना, ऊर्जा, ऊर्जा को न तो आप उत्पन्न कर सकते हैं, energy can neither be created nor be destroyed, it can only transfer from one, one part to another part, ठीक है। ऊर्जा का केवल स्थानांतरण किया जा सकता है केवल एक भाग से दूसरे रूप में, ठीक है, याद रखेंगे। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की खोज किसने किया था? जी की खोज किसने किया था? तो सर आइजक न्यूटन ने किया था। राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा? सर आइजक न्यूटन, ठीक है। देखिए डैश एक उभयलिंग फूल है, डैश एक उभयलिंग फूल है, तो आपको पता है कि जो सरसों होता है ना, सरसों उभयलिंग फूल होता है। राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया आपका जी के जी एस। अब आ गया peon वाले जो होंगे, और सभी लिए peon, clerk, steno, computer सभी के लिए हिंदी अनिवार्य है, इसलिए आप लोग अब हिंदी बनाइए, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है हिंदी का, पहला क्वेश्चन है, देखिए, ठीक है आप लोग, और अच्छा से बनाना है आप लोगों को, ठीक है, कितना आपका सही हो रहा है, ठीक है, मनमानी नहीं करना है, जो आंसर बताएंगे वही, नो चीटिंग, ठीक है। देखिए, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही है, वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही है। देखिए, तो कहने का मतलब है कि इसमें हमें किस भाग में त्रुटि त्रुटि पहचाना है। वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही है, देखिए वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही है, इसमें त्रुटि आपको ढूंढना है। देखिए वस्तुओं में त्रुटि है, ठीक है, इसके स्थान पर सामान्य वस्तुओं की कीमतें बढ़ रही है, ठीक है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। वस्तुएं वस्तुओं दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर वस्तुएं जो है वो वस्तुएं वस्तुएं जो दिया है वो गलत है, ठीक है, राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है, मिलाते चलेंगे आप। नेक्स्ट देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसकी उपमा न हो, जिसकी उपमा न हो उस वाक्यांश के लिए क्या शब्द होगा, यानी अनुपम होना चाहिए, इसलिए राइट आंसर अनुपम हो जाएगा, ऑप्शन में सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। निम्नलिखित चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के सही अर्थ को व्यक्त करता है। आँख का काजल, ठीक है, आँख का काजल मुहावरे का अर्थ होता है कि अत्यंत प्रिय होना, ठीक है, आँख का काजल होना यानी अत्यंत प्रिय होना किसी का, ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, बी हो जाएगा। अम्बु किसका पर्यायवाची है? अम्बु किसका पर्यायवाची है? देखिए अम्बु जो होता है वो जल का पर्यायवाची होता है, किसका होता है, जल का, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित शब्द के विलोम शब्द का चयन करें। देखिए उल्लास है, ठीक है, उल्लास का विलोम क्या होगा? उल्लास का विलोम क्या होगा? तो उल्लास का पता है कि उल्लास का विलोम विषाद होता है, ठीक है, विषाद, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। आप आंसर मिलाते चलेंगे, ठीक है फ्रेंड। जो कहा ना जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। देखिए जो कहा ना जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, तो जो कहा ना जा सके उसके लिए जो शब्द होगा अकथनीय, क्या होगा, अकथनीय, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। विस्मय अस्थाई भाव किस रस में होता है? विस्मय अस्थाई भाव अगर बात करें तो ये अद्भुत में होता है, राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। विस्मय अस्थाई भाव किस में होता है, अद्भुत में, ठीक। न मानने वाला व्यक्ति के लिए एक शब्द क्या है? ईश्वर को न मानने वाला एक व्यक्ति के लिए एक शब्द है। देखिए तो ईश्वर को जो नहीं मानता है उसके लिए नास्तिक शब्द का प्रयोग होता है, क्या प्रयोग होता है, नास्तिक, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। इनमें से तीक्ष्ण शब्द का विलोम क्या होगा? देखिए तीक्ष्ण शब्द का विलोम की बात करें तो आपको पता है कि मंद होता है, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है, क्या होगा, सी, ठीक है। संज्ञा के जिस रूप में पुरुष पुरुषत्व या स्त्रीत्व का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? उसे क्या कहते हैं? देखिए संज्ञा के जिस रूप रूप से पुरुष पुरुष या स्त्री का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं, लिंग, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, क्या होगा, लिंग हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अतवे शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए अतवे शब्द का संधि विच्छेद होगा आपका अतः, प्लस एव, ठीक है, एव, यानी इसका राइट आंसर देखिए इसमें से कौन दिया है, तो इसके जैसा ए दिया है, ठीक है, इस तरह इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, बाग बाग होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? बाग बाग होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? यानी बाग बाग यानी दिल गार्डन गार्डन यानी बाग बाग, ठीक है, यानी अति प्रसन्न होना बोलते हैं उसको, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, मैंने एक वीडियो बनाया है दोस्त, आप जाकर उसे प्लेलिस्ट में देख लेंगे, वहाँ से आपका दो प्रश्न बनेगा, ठीक है। अगर आप bihar civil court का एग्जाम दे रहे हैं, peon वाले, peon वाले के लिए वो नहीं है, वो steno clerk और कंप्यूटर ऑपरेटर वालों के लिए, कंप्यूटर रीडर के लिए है, ठीक है। अगर वो जिन लोगों ने उस पोस्ट को अप्लाई किया है, ठीक है, वो उस वीडियो को ज़रूर देखेंगे, वहाँ से आपका दो प्रश्न बनेगा, ठीक है। मैंने बारह पॉइंट बताया है, उस बारह पॉइंट में से आपका दो क्वेश्चन फिक्स है, ठीक है। तो आप उसे प्लेलिस्ट में संविधान चैप्टर होगा, ठीक है, उसमें जाकर वो देख लेंगे, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसलिए बोल रहे हैं, ठीक है, वो जाकर ज़रूर देखेंगे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख मिलता है कि हिंदी का विकास करना भारत सरकार का दायित्व है? देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन के तहत बात करें तो उसमें हिंदी का विकास करना भारत सरकार का एक प्रमुख दायित्व है, ठीक है। क्या है? प्रमुख दायित्व। तो क्या हो जाएगा? राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, आर्टिकल तीन सौ इक्यावन, ठीक है, आर्टिकल तीन सौ इक्यावन, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस की बात करें तो ये क्या होता है? राजभाषा के संबंध में आयोग और संसद की सीमित से है, ठीक है, यानी संसद क्या करता है? राजभाषा का प्रयोग करेगा, ठीक है। अनुच्छेद दिया है, अनुच्छेद तीन सौ पचास दिया है। देखिए तीन सौ पचास का मतलब क्या होता है कि व्यथा के निवारण के लिए अभियोजन में प्रयोग किए जाने वाले भाषा, ठीक है, यानी निवारण जो होगा, अभियोजन वाला जो कोई अभियोजन करेगा वहाँ पर जो भाषा होगा वो राजभाषा होगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को याद रखेंगे। कितना अकेला आकाश किस विधि की रचना है? कितना अकेला आकाश, देखिए कितना अकेला आकाश यानी यात्रा, यात्रा वृत्त विधि की रचना है, किसकी है? यात्रा वृत्त, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जिसे कभी बुढ़ापा ना आए, इस वा इस वाक्यांश के लिए सही शब्द कौन सा है? देखिए, जिसे कभी बुढ़ापा ना आता है उसे हम लोग अजर बोलते हैं, ठीक है, अजर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, अजर। अमर किसको बोलते हैं? जो कभी नहीं मरता, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो देखिए, अगर राइट आंसर बात करें ऑप्शन के अकॉर्डिंग, तो देखिए इसका होना चाहिए क्या दीवार बहुत ऊंची है, राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है, क्या दीवार बहुत ऊंची है, ये सही है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कमल का समानार्थी शब्द कौन सा होगा? कमल का समानार्थी शब्द कौन सा होगा? तो पाय, पायोज, पायोज सॉरी पायोज, पायोज मिस होता है ना, हाँ बिल्कुल सही है, हाँ याद आ गया। देखिए कमल का समानार्थी शब्द जो होता है वो पायोज होता है, ठीक है, यानी राइट आंसर क्या होगा? पायोज।
देखिए कमल का पर्यायवाची शब्द पंकज भी बोलते हैं, याद रखेंगे, नीरज भी होता है, कुंज भी होता है, ठीक है। ये सब क्या होता है? कमल का पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द आप कम से कम सौ डेढ़ सौ अपना स्टॉक बना लीजिए, ठीक है, और मिला लीजिए आपका स्कोर कितना हुआ, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दिए गए शब्द के लिए विलोम शब्द चुनना है अठारह नंबर में, ठीक है। इहलोक है, इहलोक, इहलोक का मतलब होता है यह जगत, तो इसका विलोम क्या होगा? परलोक। राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, ठीक है। केवल फूलों पर जीवन निर्वाह करने वाला, केवल फूलों पर जीवन निर्वाह करने वालों के लिए क्या बोलेंगे? देखिए तो इसको हम बोलते हैं फलाहारी, ठीक है। केवल फलों पर जीवन जो निर्वाह करते हैं उसे फलाहारी बोलते हैं, और जो अन्न पर जीवन निर्वाह करते हैं उन्हें अनाहारी बोलते हैं, और जो साग सब्जी पर जीवन निर्वाह करते हैं उसे शाकाहारी बोलते हैं, और जो कम खाते हैं उन्हें अल्पाहारी बोलते हैं। सब याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उसके बाद है सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है, तो सही वर्तनी वाले जो शब्द होगा वो लक्ष्मण जो है ए ऑप्शन सही है, ठीक है। अब देखिए clerk, steno, कंप्यूटर, ठीक है, ये देखेंगे इन लोगों के लिए कंप्यूटर है, peon वालों के लिए नहीं है, ठीक है। peon वाले मैथ देखेंगे, इसके बाद मैथ मिलेगा आप लोगों के लिए, ठीक है। कंप्यूटर में प्रयोग होने वाले एकीकृत परिपथ आईसी जिसे बोला जाता है, चिप साधारणतः बनी होती है। किसकी बनी होती है? देखिए कंप्यूटर में प्रयोग होने वाला एकीकृत परिपथ जिसे आईसी बोला जाता है वो सिलिकॉन का बना होता है। राइट आंसर क्या होगा? बी, ठीक है, सिलिकॉन, ठीक है, मिलाते चलेंगे। नेक्स्ट देखिए, वर्तमान स्लाइड से स्लाइड शो शुरू करने के लिए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में से किसका उपयोग किया जाता है? देखिए अगर इसकी बात करें तो इसमें जो प्रयोग किया जाता है शिफ्ट प्लस एफ फाइव का, एफ फाइव का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, शिफ्ट प्लस एफ फाइव, ठीक है। और कंट्रोल ए प्लस ए का बात करेंगे, कंट्रोल ए प्लस ए का तो क्या हो जाएगा? सिलेक्ट ए होता है, ठीक है। आ, इसमें और दिया है, जैसे मान लीजिए कंट्रोल, कंट्रोल प्लस एस को क्या बोलेंगे, तो इसमें हम क्या करते हैं, जो करेंट डॉक्यूमेंट होता है उसको सेव करने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक है। देखिए कंट्रोल प्लस रिटर्न का मतलब क्या होता है? देखिए कंट्रोल प्लस रिटर्न यानी एंट्री के जिसे बोला जाता है उसको हम लोग बोलते हैं पृष्ठ विराम। क्या बोलते हैं? पृष्ठ विराम, ठीक है। इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट का इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। एक शै-, एक शैक्षिक संस्थान आमतौर पर अपने डोमेन नाम में निम्नलिखित रखता है, निम्नलिखित में से रखता है। देखिए एक शै-, शैक्षिक संस्था की बात करें तो आमतौर पर अपने डोमेन नाम से E D U, E D U रखता है, जिसे ई डी यू शुरुआती होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उसके बाद है कंप्यूटर के क्षेत्र में लीफो का पूर्ण रूप क्या है? देखिए कंप्यूटर के क्षेत्र में लीफो का पूर्ण रूप बात करें, लास्ट इन फर्स्ट आउट बोलते हैं इसको, लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन में से क्या दिया है, डी ऑप्शन में दिया है लास्ट इन फर्स्ट आउट, ठीक है। तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इनमें से कौन सा इंटरनेट तक पहुंच, पहुंच प्रदान करता है? इंटरनेट तक कौन सा पहुंच प्रदान करता है ऑप्शन के अकॉर्डिंग? देखिए अगर इसमें बात करें इंटरनेट तक कौन पहुंचता है तो ऑप्शन, सभी ऑप्शन को आप देखेंगे तो इसमें आपको मिलेगा ये जो कौन सा है ये, हाँ आईएसपी जिसे बोलते हैं, आईएसपी, ठीक है। ये क्या करता है? इंटरनेट सेवा प्रदाता, इसे ये क्या करता है? वहाँ तक पहुँचता है, ठीक है। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जिसे बोला जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए 92 नंबर, डैश का अर्थ उन अवांछित वाणिज्यिक ईमेल से है जिनकी इंटरनेट पर बाढ़ रहती है। देखिए कहने का मतलब है स्पैम के क्षेत्र में बोला जाता है, ठीक है। तो देखिए सिंपल भाषा में स्पैम बोलेंगे, स्पैम का अर्थ उन, उन वांछित जो उपयोग में नहीं होता, ईमेल से परा होता है, जिनके इंटर-, इंटरनेट पर हमेशा बाढ़ रहता है, ठीक है। तो देखिए सी दिया है, स्पैम दे ही दिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए इसमें पहचान करना है, ठीक है। देखिए अगर सही को देखेंगे, देखिए M S, M S Word, M S Word को हम डॉक्यूमेंट बोलते हैं, ठीक है, ये सही है। M S Excel, M S Excel X I S, ठीक है, एक्स आई एस, ठीक है, तो ठीक है। उसके बाद है C M S, M S Paint, M S Paint को जे पी जी बोलते हैं, ठीक है, ये भी सही है। देखिए एम एस पावर पॉइंट, देखिए एम एस पावर पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं? पी डी एफ बोलते हैं, पी टी पी नहीं बोलते हैं, तो ये गलत है, ठीक है, डी गलत हो जाएगा इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, क्रोम, सफारी, ओपेरा के बीच क्या समानता है? ये सभी क्या है? देखिए क्रोम, सफारी और ओपेरा तीनों ही क्या है? वेब ब्राउजर हैं, ठीक है, वेब ब्राउजर हैं, ठीक है। वेब ब्राउजर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसका प्रयोग वर्ल्ड वाइड पर रखी वेब पेज या जानकारी तक पहुंचने के लिए किया जाता है, ठीक है। किसी भी वेबसाइट या किसी डाटा को इंटरनेट के माध्यम से सर्च करने के लिए हम वेब ब्राउज़र का प्रयोग करते हैं, ठीक है। वेब ब्राउज़र दो प्रकार के होते हैं, टेक्स्ट आधारित वेब ब्राउज़र और एक ग्राफिक्स पर आधारित वेब ब्राउज़र, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कंपाइलिंग से क्या क्रिएट होता है? देखिए कंपाइलिंग से बात करें तो कंपाइलिंग से एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम क्रिएट होता है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है, सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेपियर्स बोन कौन कौन से काम अबेकस से अधिक कर सकता है? देखिए अगर इसकी बात करें नेपियर्स बोन की तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जोड़ या भाग, सी हो जाएगा, ठीक है, सी। आउटपुट डिवाइसेज निम्नलिखित संभव बनाते हैं, ठीक है। आउटपुट डिवाइसेज निम्नलिखित संभव बनाते हैं, क्या बनाते हैं इसमें से? तो देखिए अगर इसकी बात करें तो आउटपुट डिवाइसेज डाटा देखना या प्रिंट करना संभव बनाता है, ठीक है। क्या करता है? डाटा देखना या प्रिंट करना। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यह फील्ड आपके संदेश को पहचानती है और आपके संदेश का पहला भाग है जिसे प्राप्तकर्ता देखता है। क्या देखता है? तो यानी सिग्नेचर फील्ड, ठीक है, क्या यानी राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है, सी सिग्नेचर। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किस कंपनी ने 2005 में व्यक्तिगत कंप्यूटर यानी पर्सनल कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया? देखिए अगर इसकी बात करें तो आईबीएम ने 2005 में व्यक्तिगत कंप्यूटर बनाना बंद कर दिया। किसने? आईबीएम। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पी बी बी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में पीसी को लॉक करने के लिए निम्न में से किसकी कीबोर्ड शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? आप सभी ऑप्शन को देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि विंडोज़ 10 ऑपरेटिंग सिस्टम में पीसी को लॉक करने के लिए विंडोज़ लॉक कुंजी प्लस एल का प्रयोग करते हैं शॉर्टकट के लिए, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, ठीक है, सी, ठीक है। ये अब देखिए मैथ, मैथ सभी के लिए अनिवार्य है, चाहे वो peon हो, peon वालों के लिए तो रामबाण है भाई, ठीक है। अगर peon वाले हो ना तो आंख बंद कर कर मैथ पर ध्यान दे दो, ठीक है, मैथ हिंदी, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन है, सरल करना है, ठीक है। One by two, one by two into four है तो इसे गुना करोगे तो यहाँ पर एट हो जाएगा और यहाँ पर छः चौका चौबीस, छः आठ अड़तालीस, ठीक है। और दिया है इसका मान ज्ञात करने के लिए, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या करोगे, तोड़ लो, तोड़ोगे तो इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। देखो इसको ऐसे करोगे one by two into sorry one by two into two, ठीक है। अब सबसे पहले इसको ऐसे करो ब्रैकेट के तहत one by one into two plus one by one by two into three plus one by three into four dash dash, फिर लिखते चलो one by twenty four plus twenty five, ठीक है। यहाँ पर गुना होगा, प्लस नहीं होगा, ठीक है। ब्रैकेट बंद कर दो, ठीक है। अब इसको सॉल्व करोगे तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम, one by four into one by one minus one by two, उतना आ जाएगा हमारा। फिर इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one by two minus one by three, ठीक है। फिर ब्रैकेट बंद कर दिया, फिर प्लस का चिन्ह देंगे, उसी में लिखना है, ठीक है। One by three minus one by four bracket बंद प्लस एसुन डॉट डॉट जिसे बोला जाता है, ठीक है। फिर शुरू करेंगे प्लस, फिर one by twenty four minus one by twenty five, अब बड़ी कोष्ठ बंद, ठीक है। अब फिर इसको सॉल्व करोगे तो गुना भाग करो वन बाई फोर, क्योंकि one by two into two था, ठीक है। उसके बाद one by one minus one by twenty five, ठीक है, इतना आ गया। अब इसे तोड़ो, अब इसे तोड़ोगे तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं वन बाई फोर, जब इसका एलसीएम लोगे तो आएगा twenty four by twenty five, चार छः चौबीस यानी छः बटा पच्चीस। जब इसे सॉल्व करोगे छः बटा पच्चीस को, छः बटा पच्चीस को यानी पॉइंट दोगे तो साठ हो जाएगा, ठीक है, फिर एक जीरो देंगे तो पच्चीस दूना पचास और पच्चीस चौका सौ, ठीक है। तो right answer point two four, option में देखिए डी वाले में दिया है तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो, कोई साधारण ब्याज की निश्चित दर पर तीन वर्ष बाद चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये और पाँच वर्ष बाद सोलह हज़ार आठ सौ रुपये हो जाती है, उस राशि के लिए दस परसेंट वार्षिक ब्याज दर पर चार परसेंट वर्ष पर प्राप्त साधारण ब्याज ज्ञात करें, ठीक है। साधारण ब्याज ज्ञात करना है इसमें, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखो बासठ नंबर का जो राइट आंसर होगा, बासठ नंबर का होगा डी, ठीक है। अपना मिलाते चलना, ठीक है। ये सेट है, प्रैक्टिस है, इसलिए मैं सॉल्व नहीं करूँगा, ठीक है। देखो तिरसठ, तिरसठ की बात करें तो देखो पढ़ लो वीडियो प्यूज कर कर, इसका राइट आंसर क्या आएगा, इसका जो आंसर आएगा sixty point zero six five, ठीक है। नेक्स्ट देखो निगेटिव मार्किंग नहीं है peon में, ध्यान रखना, ठीक है। चौंसठ का क्या होगा, चौंसठ का देखिए राइट आंसर क्या होगा, चौंसठ का सी हो जाएगा, ठीक है, सी। पैंसठ का देखो, पैंसठ में से पैंसठ का देखोगे तो इसमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा इसका चौदह परसेंट, ठीक है, चौदह परसेंट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो छियासठ में जब इसे सॉल्व करोगे, छियासठ का जब सॉल्व करोगे छियासठ का तो इसका आंसर आएगा दो बट्टा नौ, ठीक है, राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो सड़सठ को जब सॉल्व करोगे, सड़सठ का राइट आंसर आएगा कितना, डी आएगा, तीन रूट थर्टीन, ठीक है। अड़सठ का राइट आंसर क्या होगा, देखो अड़सठ का राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। अड़सठ का क्या होगा, ए टू, ठीक है। नेक्स्ट देखो सिक्सटी नाइन का क्या होगा, देखो सिक्सटी नाइन की बात करें, सिक्सटी नाइन थोड़ा टफ क्वेश्चन है, ठीक है, इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ, इसका आंसर आएगा ए, ठीक है। देखो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले क्या करोगे, बी ए सी दिया है प्रश्न में, ठीक है, ए बी और सी के बीच इकतीस हज़ार आठ सौ छियासठ रुपये की राशि इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए और बी के भाग को अनुपात नौ अनुपात आठ और ए और सी के भागों का अनुपात चार अनुपात पाँच और बी का भाग हमें ज्ञात करना है, ठीक है। सबसे पहले बी का मैंने आठ ले लिया, ए का नौ और सी का फाइव, ठीक है, ये सब अनुपात में है, ठीक है, याद रखना, ठीक है। अब इसे क्या करो, सॉल्व करो, ठीक है। ए का एक और दिया है कितना, ए और बी के फॉर्म में नौ अनुपात आठ, ठीक है, क्या दिया है, नौ अनुपात आठ और ए और सी के बीच का चार अनुपात पाँच, ठीक है। तो ए का मैंने लिख लिया चार और सी का पाँच, ठीक है। जब इसे आप सॉल्व करोगे तो देखो नौ पचे क्या हो जाएगा, पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस मैंने यहाँ लिख दिया, ठीक है। फिर नौ चौके छत्तीस, नौ में चार से गुना करो तो ये छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। फिर आठ में चार से करो, ठीक है, तो आठ चौका बत्तीस, ठीक है, यानी बत्तीस अनुपात छत्तीस अनुपात पैंतालीस, ठीक है। तो हमें बी का भाग याद करना है, तो बी का भाग यानी बी का भाग कितना दिया है, इकतीस हज़ार आठ सौ छियासी, ठीक है। तो इकतीस हज़ार आठ सौ छियासठ गुने, इसको यहाँ पर लिख देते हैं इकतीस हज़ार आठ सौ छियासठ गुने बत्तीस। अब देखो कितना कितना आया था, तोड़े थे तो बत्तीस प्लस छत्तीस प्लस पैंतालीस, ठीक है। इसे जब काटोगे आप तो आपका आएगा आंसर नौ हज़ार चौबीस, राइट आंसर ये आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो ये था हमारा आज का bihar civil court का प्रैक्टिस सेट, ठीक है, जिसमें सभी लोगों के लिए था, peon, clerk और steno के लिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग का स्कोर जितना आया आप कमेंट कर कर देखिए, ठीक है, ताकि मैं फिर कल जो वीडियो बनाऊं उसमें आप लोग को अच्छा लगे और मुझे भी अच्छा लगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, कल वाले वीडियो में मिलेंगे और अपना स्कोर बता दीजिएगा आप लोग का कितना रहा, ठीक है। देखिए फ्रेंड, अगर आप टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो STAND BPSC टेलीग्राम पर मिलेगा, सर्च कीजिएगा, उसे ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर एक दिन पहले मैं पीडीएफ प्रोवाइड करवा देता हूँ, सारा वीडियो उसमें मिल जाएगा आपको, ठीक है।